हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है pgt नागरिक शास्त्र का भाग 211 है। तो अगर आप TGT, PGT, ltgrade, GIC और केवीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, स्टार्ट करते हैं पहला नंबर क्वेश्चन जो इक्यावन नंबर से शुरू होगा। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राजनीतिक समानता कभी भी यथार्थ नहीं बन सकती जब तक कि उसे वास्तविक आर्थिक समानता का साथ न हो। किसने कहा है? किसने कहा है कि राजनीतिक समानता कभी भी यथार्थ नहीं बन सकती जब तक कि उसे वास्तविक आर्थिक समानता का साथ न हो? ऑप्शन ए है आर एच टानी, ऑप्शन बी है मैकाइबर, सी है बिलोवी, डी है आपका एच जे लास्की। तो इक्यावन का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वह डी के साथ जाएगा, एच जे लास्की का यह कथन है कि राजनीतिक समानता कभी भी यथार्थ नहीं बन सकती जब तक कि उसे वास्तविक आर्थिक समानता का साथ न हो, साथ न मिले। व्याख्या देख लीजिए। राजनीतिक समानता कभी भी यथार्थ नहीं हो सकती जब तक कि उसे वास्तविक आर्थिक समानता का साथ न हो। यह कथन लास्की का है। इसी संबंध में जी डी एच कोल ने भी कहा है कि आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक स्वतंत्रता केवल भ्रम है। तो किसने कहा है कि आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक स्वतंत्रता केवल भ्रम है, ये किसने कहा है? तो आंसर हो जाएगा डी जी डी एच कोल ने। कोल ने कहा है कि आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक समा जो है स्वतंत्रता केवल भ्रम है। आगे चलते हैं, बावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। किसने कहा जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं? किसने कहा है जहां पर कानून नहीं वहां पर स्वतंत्रता नहीं? ऑप्शन ए है हाब्स ने, ऑप्शन बी है टी एच ग्रीन ने, ऑप्शन डी है लॉक ने, ऑप्शन सॉरी ऑप्शन सी है लॉक ने और ऑप्शन डी है जे एस मिल ने। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बावन का जो आंसर होगा सी सही हो जाएगा, लॉक ने यह कथन कहा है जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, ऐसा लॉक का मानना था। व्याख्या देखिए, जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, यह कथन जॉन लॉक का है। लॉक के अनुसार प्राकृतिक कानून सर्वमान्य एवं सार्वभौम है। लॉक का मानना है कि जो प्राकृतिक कानून है वो सर्वमान्य है, सभी जगह मान्य है और सभी जगह है, उपस्थित है। ऐसा उनका मानना था कि प्राकृतिक कानून जो है सर्वमान्य है और सार्वभौम है। लॉक कानून एवं स्वतंत्रता को पूरक मानता है। जो कानून है और स्वतंत्रता है एक दूसरे का पूरक है, ऐसा कहना है लॉक महोदय का। तिरपन का क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने इस विचार का समर्थन किया कि राजनीतिक शक्ति की अवधारणा राजनीति के अध्ययन की आधारभूत अवधारणा है? निम्नलिखित में से किसने इस विचार का समर्थन किया है कि राजनीतिक शक्ति की अवधारणा राजनीति के अध्ययन की आधारभूत अवधारणा है? ऑप्शन ए है डेविड एप्टन ने, बी ए एलेन वाल ने, सी ए एमोस ने, डी ए लीकाक ने। तो तिरपन का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वह बी सही हो जाएगा, एलेन बाल ने। एलेन बाल का एक कथन है। अगला इसका व्याख्या देखिए। एलेन बाल राजनीति के अध्ययन में राजनीतिक शक्ति को मूलभूत अवधारणा के रूप में मानते हैं। ध्यातवत है कि राजनीतिक विज्ञान के आधुनिक विचारकों का मानना है कि राजनीति के अध्ययन के लिए शक्ति की अवधारणा को समझना जरूरी है। आगे चलते हैं, चौवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भारत में राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद को कौन सुलझाता है? तो फ्रेंड्स क्वेश्चन है आपका कि भारत में राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद को कौन सुलझाता है? ऑप्शन ए है निर्वाचन आयुक्त, ऑप्शन बी है उच्चतम न्यायालय, ऑप्शन सी है संसद और ऑप्शन डी है लोकसभा। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों चौवन का? बी सही हो जाएगा, उच्चतम न्यायालय। भारत में राष्ट्रपति निर्वाचन से संबंधित अगर कोई विवाद है तो उसको सुलझाने का जो कार्य करता है वो आपका उच्चतम न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट करता है। व्याख्या देख लीजिए। भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद को उच्चतम न्यायालय द्वारा सुलझाया जाता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य एवं सभी राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य मिलकर करते हैं। आगे चलते हैं, पचपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या किस प्रकार से बढ़ाई जा सकती है? भारत में सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या किस प्रकार बढ़ाई जा सकती है यह बताना है आपको। ऑप्शन ए है राष्ट्रपति की अधिसूचना द्वारा, ऑप्शन बी है संसद के अधिनियम द्वारा, ऑप्शन सी है भारत के संविधान में संशोधन द्वारा और ऑप्शन डी है उच्चतम न्यायालय के प्रतिवेदन द्वारा। तो आंसर क्या हो जाएगा पचपन का? बी सही हो जाएगा पचपन का आंसर, संसद के अधिनियम द्वारा भारत के सर्वोच्च में सर्वोच्च जो न्यायालय है उसमें न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाई जा सकती है संसद के अधिनियम द्वारा। व्याख्या देखिए, सर्वोच्च न्यायालय में सर, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या संसद के अधिनियम द्वारा बढ़ाई जा सकती है। वर्तमान समय में सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश है एवं तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। उल्लेखनीय है कि सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, गठन, अधिकारिता, न्यायाधीशों की संख्या, वेतन एवं सेवा शर्तें निश्चय करने का अधिकार संसद को दिया गया है। आगे चलते हैं, छप्पन नंबर क्वेश्चन है।
प्राचीन भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है वेद व्यास को, बी है शुक्र को, सी है मनु को, डी है कौटिल्य को। तो छप्पन का जो आंसर हो जाएगा डी सही हो जाएगा। प्राचीन भारत का मैकियावेली कौटिल्य को कहा जाता है। व्याख्या देख लीजिए। कौटिल्य को प्राचीन भारत का मैकियावेली कहा जाता है। कौटिल्य की विचारधारा में के सर्वाधिक समीप यदि कोई पाश्चात्य विचारक को रखा जा सकता है तो वह निश्चय रूप से मैकियावेली हैं। इन दोनों विचारकों की समानता का कारण ही यदि कुछ विचारक कौटिल्य को मैकियावेली का अग्रदूत कहते हैं। इन दोनों के क्या है, विचारों की समानता के कारण ही कुछ विचारक कौटिल्य को मैकियावेली का क्या कहते हैं, अग्रदूत भी कहते हैं। आगे चलते हैं, संतावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। नागरिक शास्त्र की उत्पत्ति सिविक और सिविटाज से हुई है, यह किस भाषा का शब्द है ये बताना है। ऑप्शन ए है जर्मन शब्द है, फ्रांसीसी शब्द है, लैटिन शब्द है, ग्रीक शब्द है। तो संतावन का आंसर आपका सी सही हो जाएगा, लैटिन शब्द है। ये क्या है, लैटिन शब्द है। तो नागरिक शास्त्र की उत्पत्ति सिविक और सिविटास से हुई है, यह लैटिन भाषा का शब्द है, ये याद रखिए। व्याख्या देख लीजिए। नागरिक शास्त्र की उत्पत्ति सिविक और सिविटास से हुई है, यह लैटिन शब्द है। नागरिक शास्त्र और राजनीतिक समाज को समानार्थी माना जाता है तथा यह शब्द राज्य के पर्याय के रूप में प्रयोग होता रहा है, लेकिन जो नागरिक शास्त्र का पृथक अस्तित्व भी है। आगे चलते हैं अंठावन नंबर क्वेश्चन। राजनीतिक शब्द की उत्पत्ति पोलिस से हुई है। राजनीतिक शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो पोलिस भाषा से हुई है, पोलिस शब्द से हुई है। तो ये किस भाषा का शब्द है ये बताना है। ग्रीक शब्द है, अंग्रेजी शब्द है, फ्रांसीसी शब्द है, लैटिन शब्द है। तो अंठावन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ये सही हो जाएगा, ग्रीक शब्द है। व्याख्या देख लीजिए। पॉलिटिकल पॉलिटिक्स जिसे राजनीति शब्द की उत्पत्ति यूनानी अर्थात ग्रीक शब्द पोलिस से हुई है, जिसका अर्थ है नगर राज्य। ईसा से 500 वर्ष पूर्व नगर राज्यों को पोलिस कहा जाता था। यूनानी विचारकों ने इस नगर राज्यों की गतिविधियों का नाम पॉलिटिक्स कर दिया। पॉलिटिक्स शब्द सर्वप्रथम अरस्तु द्वारा जैसे प्रयोग में लाया गया था। ठीक है, आगे चलते हैं उनसठ नंबर क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन है। भारतीय संविधान के किस भाग में संघ राज्यों के संबंधों का उल्लेख है? भारतीय संविधान के किस भाग में संघ एवं राज्यों के संबंधों का उल्लेख है, ये बताना है। ऑप्शन ए है दस में, ऑप्शन बी है भाग ग्यारह में, ऑप्शन सी है भाग चौदह में, ऑप्शन डी है भाग पंद्रह में। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों उनसठ का बी सही हो जाएगा, भाग ग्यारह में। भाग ग्यारह में संघ राज्यों के संबंधों का उल्लेख मिलता है। व्याख्या देख लीजिए।
संघ तथा राज्यों के मध्य विधायी संबंधी प्रावधान संविधान के भाग 11 अनुच्छेद 245 से 255 में दिया गया है। अनुच्छेद 245 से 246 केंद्र और राज्यों के मध्य विधायक शक्तियों शक्तियों का उल्लेख है। अनुच्छेद 248 संसद की अवशिष्ट शक्तियों और अनुच्छेद दो सौ उनचास, दो सौ पचास, दो सौ बावन, दो सौ तिरपन के अंतर्गत संसद को राज्य सूची के विषयों पर विधायी अधिकार प्रदान किया गया है। आगे चलते हैं, साठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरुद्ध नहीं अपितु एक दूसरे के पूरक हैं, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, बी है लास्की, सी है ग्रीन, डी है मिल। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा दोस्तों। लास्की का यह कथन है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरुद्ध नहीं अपितु एक दूसरे के पूरक है, ऐसा लास्की का मानना है। व्याख्या देख लीजिए। लास्की के अनुसार स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरुद्ध नहीं अपितु एक दूसरे के पूरक हैं। लास्की ने समानता के बिना स्वतंत्रता को एकांगी और अपूर्ण माना है। लास्की के स्वतंत्रता समानता पूर्वक से तात्पर्य अमानवीय व्यक्तियों को विकसित करना है। तो फ्रेंड्स, ये थे आपके 10 क्वेश्चन और उसके व्याख्या। अगर वीडियो आपको एक परसेंट भी पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्त वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं दोस्त तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों धन्यवाद।